बहुत बहुत स्वागत है सभी का हमारे youtube channel StudentsMedia में। मैं हूं राज और आप देख रहे हैं StudentsMedia YouTube channel. बिहार राज्य स्वास्थ्य विभाग, बिहार सरकार 10 लाख युवाओं की नौकरी 2025 विधानसभा इलेक्शन। तो जो 10 लाख युवाओं को नौकरी देने का जो वादा है, अलग अलग विभाग में वैकेंसीज आ रही है, टीचर्स से लेकर के सिपाही भर्ती तक, स्वास्थ्य विभाग से लेकर के बिजली विभाग तक वैकेंसीज जैसे जैसे आ रही है, मैं भी आपको जो है कि अपडेट करते आ रहा हूं। यूनिवर्सिटी के न्यूज देने के साथ साथ मैं तमाम वैकेंसीज सरकारी योजनाओं पर भी धीरे धीरे मैं जो है कि वहां से ट्रांसफर हो रहा हूं यूनिवर्सिटी न्यूज से, ताकि सभी प्रकार का न्यूज जो है तमाम स्टूडेंट आप लोगों को मिल पाए। एक सवाल का जवाब दीजिए, जो अखबार में इतने सारे वैकेंसीज आ रही है, लगातार मैं वीडियो बनाते जा रहा हूं या और भी यूट्यूबर्स बनाते हैं, आपको क्या लगता है वो अखबार में ही वैकेंसीज रह जाती है या सच में जितनी वैकेंसीज के बारे में विज्ञापन के तौर पर ये एक एडवर्टीजमेंट ही तो है, ये जो है ये क्या है, एडवर्टीजमेंट ही है। तो जो भी एडवर्टीजमेंट अखबारों में आती है वैकेंसीज के लिए, उतना ग्राउंड लेवल पर वैकेंसी आ रही है, फॉर्म फिलअप हो रहे हैं, बहाली हो रही है या कुछ ही हो रहे हैं। आप लोग थोड़ा comment में बता दीजिए कि हाँ, जितना न्यूज में दिखाया जाता है कि ये वैकेंसी वो वैकेंसी, सच में वो बहाल हो रहे हैं कि कुछ चीजें न्यूज में ही रह जा रही है। थोड़ा आप लोग अपनी राय दीजिएगा। लेकिन चलिए इस वैकेंसी के ऊपर हम बात करते हैं। आप देखिएगा तो आज के पटना के प्रभात अखबार में इसको रिपोर्ट किया गया है कि बिहार में बहुत जल्द छियालीस हजार नई नियुक्तियां होगी, वो भी स्वास्थ्य विभाग में, एक ही डिपार्टमेंट में। आप देख पा रहे हैं, जिसमें बारह हजार नर्सों को भी जो है कि बहाल किया जाएगा। इसका मकसद जो टीकाकरण है उसका पंचानवे प्रतिशत अच्छा दान सुनिश्चित करना है। इसके लिए राज्य के विभिन्न प्रखंडों में जल्द एक हजार अतिरिक्त टीकाकरण कॉर्नर खोलने की योजना है। स्वास्थ्य मंत्री जो आपको स्क्रीन पर फोटो दिख रहा होगा, इनका नाम है मंगल पांडे, इन्होंने बताया है कब, रविवार को, और वो भी रविवार को क्या कर रहे थे मंत्री साहब, तो आप देख पा रहे हैं कि प्रत्येक प्रखंडों के चिन्हित हेल्थ एवं आप देख पा रहे हैं एवं ये एंड बात बराबर है, वेलनेस सेंटरों पर बने एक हजार नए टीकाकरण कॉर्नर का उद्घाटन करने के बाद, जब उद्घाटन कर रहे थे तो उसी वक्त इन्होंने यह बात कही है कि छियालीस हजार पदों पर नियुक्ति होगी, जिसमें बारह हजार नर्स की बहाली होगी। वीडियो पॉज करके आप देख सकते हैं अलग अलग प्रकार की बहाली होगी। यदि हम नर्स की बात करें या स्वास्थ्य विभाग में जुड़े और भी पोस्टों पर, तो जो भी लोग जो है कि अभी ऐसी नर्सिंग की है या एएनएम या जीएनएम की कोर्सेज की है, उन लोगों के लिए यह वैकेंसी होगी। बहुत सारे जो होगा, जो नॉन टेक्निकल पोस्ट होगा वो मैट्रिक लेवल पर हो सकता है, इंटर लेवल पर हो सकता है, ग्रेजुएशन लेवल पर हो सकता है। बहुत सारे टेक्नीशियन के भी पोस्ट आएंगे जिनकी क्वालिफिकेशन अलग अलग हो सकती है। तो जो बीएससी नर्सिंग, एएनएम, जीएनएम जो है कि ये सभी जो है कि महिलाओं के लिए, तमाम स्टूडेंट नर्स के पोस्ट के लिए इन सभी क्वालिफिकेशन को मांगा जा सकता है। बाकी जो नॉन टेक्नीशियंस पोस्ट वगैरह जो होंगे वो मैट्रिक, इंटर या ग्रेजुएशन पर भी उनको बहाल किया जा सकता है, जो कि छियालीस हजार जो है तमाम स्टूडेंट इसके बारे में बताया गया है कि छियालीस हजार नई पदों पर जो है कि वह बहाली होगी। और रहा बात कि कब से जो है कि ये बहाली प्रक्रिया शुरू होगी, क्वालिफिकेशंस एकदम पूरी जो है कि और नोटिफिकेशन कब जारी होगी, तो मंत्री साहब ने ऐसा बात कहा है कि समझ में नहीं आ रहा है कि हमको आपको क्या बताए। देखिए जल्द शब्द जो है ना, ये जल्द कितना जल्द होगा, ये जल्द शब्द को भी खुद पता नहीं होता है कि हम कितने जल्दी में हैं। तो जल्द कहा गया है, यानी इस महीने भी वैकेंसी आ सकती है, अगले महीने भी आ सकती है, या अगले महीने लास्ट या उसके बाद वाला भी महीना आ सकता है। तो आप लोग चैनल से अपडेट रहिएगा, किसी भी प्रकार की बिहार राज्य हो या जो कि और भी स्टेट्स की वैकेंसीज वगैरह या सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसीज वगैरह आ रही है या आती रहेगी, हम आपको तमाम जानकारी समय समय पर देते रहेंगे। फिलहाल ये आज के पटना प्रभात खबर में इसको रिपोर्ट किया गया है, आप भी जो है कि वहां के अखबार को उठा करके आप इसको आसानी से देख सकते हैं, या आप इस आर्टिकल को पढ़ने के लिए इस वीडियो को पॉज करके आप आसानी से इसको पढ़ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस वीडियो को देखने के लिए।